इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपूर जिला से आ रही है जहां मंडल कारा समस्तीपूर में विचाराधीन बंदी की मौत संदिक दुवस्था में इलाज के दोरान टीम सी एच पटना में हो गई जिसकी जानकारी मिलते ही मृत विचाराधीन बंदी के घर में चीख पोकार मच गई मृत के परिजनों का रोरोकर बुरा हाल होने लगा मृत्विचारा धीन बंदी की पहचान उजियारपूर्थाना क्षेत्र के भगवानपूर कमला पंचायत स्थिद्वार ग्यारा निवासी गन्न और सद्धा के 33 वर्ष ये पुत्र श्याम सदा के रूप में की गई है घटना के संबंद में मृत्विचार के परिजनों का बताना है कि शनीवार 25 जून को उनके मुबाइल पर फोन आया कि मंडल कारा में बंद श्याम सदा की मौत हो गई है जब मौत होने का कारण पुछा गया तो बताया गया कि मृतक पेड़ पर से नीचे गिर गया था जिससे उसकी मौत हो गई है जिसके बाद 25 जून की देर राथ ही पुलिस वालों ने मृतक का शव उनके घर पर लाकर रख दिया तथा चले गए इस दोरां च्ठानिय सूत्रों का बताना है कि शव सौपने आय पुलीस कर्मियों ने मृतक के पत्नी से कुछ काग जात पर हस्ताक्षर भी करवाया थे हाला कि उन काजातों पर हस्ताक्षर क्यूं करवाया गया, इसकी जानकारी मृतक के परिजनों को नहीं दी गई थी वहीं घटना से संबंदित मंडलकारा के द्वारा खुल दो पत्र मृतक के परिजनों को प्रेशित की गई है जिसमें से एक पत्र पेड़ पर से गिरकर घायल होने तथा इलाज से संबंदित है तथा दुसरा पत्र शव को सौपने से संबंदित है मंडलकारा के द्वारा प्रशित पत्र के माध्यम से यह बताया गया है कि उज्जियार पोर्थाना कांड संख्या एक सौग अठार अठारा के विचारा धीन बंदी श्याम सद्दा शनीवार 25 जून की सुबह नंबर खुली के दौरान का क्ष्ट संख्यादों के सामने लग विशाल पीपल के पेड़ पर काफी हुचाई तक चड़ गया जिसे मंडलकारा कर्मियों तथा अन्य बंदियों के द्वारा व्रिक्ष से नीचे उतारने का काफी प्रयास किया गया लेकिन वह नीचे नहीं उत्रा और उपर से की अचानाक नीचे जमीन पर कूद गया जिस बलकि अभिरक्षा में सदर अस्पताल समस्ती पूर भेजा गया, जहां उसकी घंभीर स्थिती को देखते हुए पटना पीमसी एट रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई, जिसके बाद मृतक का शव पोस्त मौर्टम के बाद उसके परिजनों को हाला कि इस पुरे घंडा करम ने मंडल कारा के सुरक्षा विवस्था की पॉल खोल कर रख दी है, अब सवाल यह हुठता है कि जिस समय उक्तबंदी पेड़ पर चड़ रहा था, उस वक्त जेल वबंदियों की सुरक्षा में तैनात पुलिस कर्मी क्या कर रहे थे? क्या जे वर्ष भी इसी प्रकार की तीन घटनाएं जिला के दलसी सराय उज्जियार पोर वन नगर थाना में हो चुकी है, जिस पर तब कालीन पुलिस कप्तान हृद्यकांत ने विभागिये कारेवाही भी की थी, तो मंडल कारा में इतनी बड़ी घटना होने के बाद अभी तक इस घटा की जाज तक क्यों नहीं करवाई गई, सुरक्षा में तैनाथ किसी कर्मी के खिलाफ विभागिये कारेवाई क्यों नहीं की गई है, ऐसे बहूत सारे सवाल हैं जिसका जबाब अभी भी प्रशासन को देने बांग की है, अभी तक के लिए बस इतना ही, नमस्कार कि जनकारी मिली की परेजन को आपका मिर्तु हो गया है, सामसादा नाम का है, उसका मिर्तु हो गई है, तो लहास आपना आ करके, बताया था जै कैसे मिर्तु हुई है, वो बताया नहीं था, वो डिरेक्ट कहा कि आप आये यहां पहले, मिली है और जहास को आप लिए जाए वहा जानने के बाद हाद आप क्या जानकारी मिली फाहाँ एक तिरुपल– एष्टर था इंस्पेक्टर था वहाँ किया अधूत जो भाचित हुए हमको जो रचाना आप मामला कैसे हुई आपके मंदल काडा में कैसे लचाथा में रचातक लेचत कि भूडמegen рच वहां के जैलर से पूछे इंस्पेक्टर पुंचे अब नहीं था कि नहीं था पाइखाने लेटरिंग था और लेटरिंग के लेटरिंग back state पीछे से चला गया कितने बजे गया था लिए कोई टाइम तो होगी ना निर्हारी जो कितने बजे उगाई उस समय वहां के कॉंस्टेबल का ड्यूटी था कि नहीं था आपका कॉंस्टेबल का तो नहीं कुछ बोल पाए कहा सिधे 200 गाचपर से जहां तो फॉनकर को पूड़ गये और वो एक वीडियो बना दिखला रहे थे तो वहां जाने के बाद आपको क्या जान करी मिलेगे धास्पर से दिखिर गलोग आफ़ा का श्वासन मिलाय की नहीं आप लोग का क्या डिमांड है? क्या मांग है परचासन से, सरकार से? कितना दिल से जेल में थे?